दोस्तों, अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है या Xiaomi का फ़ोन है तो आप अपने रेडमी के फ़ोन में bluetooth में जो भी बंदे को आपने ब्लॉक करके रखा है, जो भी डिवाइस को ब्लॉक करके रखा है, वो चीज़ें आप कैसे चेक कर सकते हैं, उस लिस्ट को आप कैसे देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, bluetooth ब्लॉक लिस्ट का यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जिस भी bluetooth को आपने ब्लॉक करके रखा होगा वो सारा bluetooth आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही चीज़ें बताऊंगा कि रेडमी के फ़ोन में या Xiaomi के फ़ोन में bluetooth ब्लॉक लिस्ट कहाँ पे होता है। तो चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग वाले एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो यहाँ से हम इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर सेटिंग का एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है, आपको इस सेटिंग वाले एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है और सेटिंग के सारे यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अब आपको करना क्या है दोस्तों, आपको नीचे आना है, नीचे स्क्रॉल करके आइएगा तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है bluetooth का। तो आपको इस bluetooth वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है एडिशनल सेटिंग का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ सेकंड नंबर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है bluetooth ब्लॉक लिस्ट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे तो जो भी bluetooth को अगर आपने ब्लॉक करके रखा होगा उसका लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप रेडमी के फ़ोन में या Xiaomi के फ़ोन में bluetooth ब्लॉक लिस्ट को चेक कर सकते हैं।